हेलो दोस्तों, मैं आज आपको Garam masala बनाना सिखाऊँगी। ये Garam masala बहुत आसान है। हम सोचते हैं कि Garam masala कभी-कभी किसी किसी सब्ज़ी में डाला जाता है जब स्पेशल है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। ये मेरा बनाया हुआ Garam masala रोज़ाना आप दो चुटकी, चौथाई चम्मच से भी थोड़ा अपनी डेली की रेसिपीज़ में डालिए, खाने में डालिए, स्वाद बढ़ेगा। ये बहुत हेल्दी होते हैं सारे मसाले, हमारी इम्यूनिटी को इम्प्रूव करते हैं, इसीलिए हमें सब मसालों का उपयोग करना चाहिए। लेकिन हम लोग कभी-कभी इनको डालते हैं तो जब बहुत तीखा हो जाता है तब डालते हैं। ये अपनी मसालदानी में डेली के मसालों के साथ रख लीजिए दोस्तों। इसमें काली मिर्ची, लौंग, जायफल, इलायची, बड़ी इलायची, सारे ऐसे मसाले हैं जो हमारी हेल्थ को भी अच्छा रखेंगे, हमारे खाने को भी स्वाद बढ़ाएँगे। आइए दोस्तों देखते हैं मैंने इसके लिए क्या-क्या मसाले लिए हैं। मैंने इसके लिए टोटल दस मसाले लिए हैं दोस्तों। मैंने एक सेम साइज़ के बॉल में इसलिए रखे हैं जिससे आपको क्वांटिटी का आइडिया हो जाए। अब मैं आपको अपने एक एक करके इसके मसाले बताती हूँ। मैंने दो इंच दालचीनी का टुकड़ा लिया है, छः इलायची ली हैं दोस्तों, हरी वाली छोटी, जो खाने में बहुत अच्छी खुशबू देती हैं। जावित्री के फूल हैं चार से पाँच, ये बहुत इम्यूनिटी को इम्प्रूव करते हैं। ये सादा जीरा है हमारा दोस्तों, जो च-, दो चम्मच है, जो हम डेली खाने में डालते हैं और अपने इस मसाले में भी डालेंगे। ये मैंने छः बड़ी इलायची ली हैं, जिसे हम दौंडी भी कहते हैं। इनका उपयोग ज़्यादातर हम कम करते हैं। ये आठ से दस लौंग हैं, ये सर्दी जुकाम में बहुत काम आती है। ये एक जावित्री है दोस्तों, जायफल है दोस्तों। जायफल जो है इतनी टाइट नहीं होती है, मैंने इसको कूट कर इस तरह पाउडर बना लिया है। जायफल भी बहुत अच्छी होती है, इसकी खुशबू बहुत तेज़ होती है। ये एक चम्मच काली मिर्ची है, ये हमारी आँखों के लिए बहुत अच्छी होती है। इनको चक्रमग स्टार फ्लावर भी बोलते हैं दोस्तों। इनकी बहुत अच्छी खुशबू है, ज़्यादातर सब मसालों में यूज़ होता है। मैंने पांच तेज़ पत्ते लिए, ज़्यादातर हम तेज़ पत्ते निकाल देते हैं, इसमें ये पिस जाएंगे। ये शाह ज़ीरा है दोस्तों, मैंने इसमें शाह ज़ीरा और ज़ीरा दोनों लिया है, एक एक चम्मच। सबसे पहले दोस्तों इसमें है ना एक कटोरी धनिया भी डलेगा, क्योंकि इसका यही मेन बेस है। एक कटोरी धनिया है जिसे मैंने अपने पैन में लेकर एकदम सिम पर भून लिया है। धनिया भूनने के बाद दोस्तों मैंने जीरा और शाह जीरा दोनों को अच्छे से भून लिया है। इसकी खुशबू आएगी तो हम इसको निकाल देंगे। तेज पत्ते को भी मैंने भून लिया है। अब मैंने अपनी इन तीनों चीज़ों को एक बर्तन में रख लिया है। थोड़े चौड़े से बर्तन में लेंगे दोस्तों, जिससे ये जल्दी ठंडे हो जाएं, क्योंकि जब ये बिल्कुल ठंडे हो जाएंगे, रूम टेम्परेचर पर आ जाएंगे दोस्तों, उसी के बाद हमें इसे पीसना है, वरना हमारे मसालों की खुशबू चली जाती है। अब मेरे जो छोटे-छोटे मसाले थे मैंने सबको एक बाउल में मिक्स कर लिया है। हाथ से स्टार फिश जायफल को मैंने कूट ही लिया था। अब मैंने अपना पैन बंद कर दिया है दोस्तों। जितना पैन गर्म है उतने में ही मैंने अपने सारे मसाले डाल दिए हैं और एक दस मिनट के लिए छोड़ दिया है। पैन की गर्माहट से ये सारे हमारे जो मसाले हैं वो भुन जाएंगे। उसके बाद मैं इनको निकाल लूँगी। करीबन आधे घंटे के बाद ये सारे मसाले ठंडे हो गए हैं। मैंने इनको ग्राइंडर में पीस लिया है। पीसते वक्त दोस्तों ध्यान देना है कि हमारा मिक्सी का जो जार है वो हम गर्म ना हो जाए, वरना मसालों की खुशबू चली जाती है। अच्छे से इसको पीस लिया है एकदम फाइन। आप चाहे तो एक बार इसको छान भी सकते हैं, नहीं तो ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप इसको ऐसे ही यूज़ कीजिए, डेली में बनाइए। Garam masala का उपयोग कभी-कभी नहीं, अब हम डेली करेंगे। मेरे मसाले की तरह बनाइए और एंजॉय कीजिए। Thank you.